नमस्कार। Electrohomeopathy के इस विशेष एपिसोड में मैं बस्ती से डॉक्टर श्रीवास्तव अपने निर्धारित समय से कुछ विलंब से, चूँकि नेटवर्क की प्रॉब्लम थी, इस नाते मुझे अपना सेट चेंज करना पड़ा और कुछ समय आपका ज़्यादा लगा। हमारे सबसे पहले तो मैं आज आप सबने पूरे देश से, बल्कि मैं ये या मैं ये कहूँ कि पूरे विश्व से आज Electrohomeopathy के मेरे उस अचानक होने वाले interview को आप सबने सुना। सबसे पहले तो मैं अपने तमाम साथियों से अपने उस interview में यदि उन्हें कुछ बातें ख़राब लगी हों तो मैं उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। उसका कारण यह है कि चूँकि interview प्री प्लान्ड नहीं होता है और interview में अगला आदमी क्या सवाल पूछता है और मुझे क्या जवाब देना है, चूँकि मैं अपने रूटीन वे में अपने कॉलेज की ड्यूटी के लिए तैयार हो रहा था और अचानक मुझे इन्फॉर्म किया गया कि आपका interview है, तो मैं interview के लिए तत्काल बैठ गया और उस कम समय में मैं जितनी बातें कह सकता था और आप सबसे जो अनुरोध कर सकता था, मैंने वो बातें की। हमारे बाद में कुछ हमारे साथियों ने हमसे फ़ोन पर कुछ अनेक टिप्पणियों पर अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की और अपनी कुछ टिप्पणियों के लिए मैंने खेद भी व्यक्त किया। हमारा उद्देश्य किसी को हतोत्साहित करना नहीं था, हमारा उद्देश्य किसी को पीड़ा या चोट पहुंचाना नहीं था। हमारा उद्देश्य सिर्फ Electrohomeopathy के यथार्थ को बता करके Electrohomeopathy की दिशा में आप सबको प्रेरित करने का था। जहां तक भारत में Electrohomeopathy के प्रैक्टिस की बात है तो मैं ये मानता हूं कि आज़ाद के बाद भारत में Electrohomeopathy एक विधिवत प्रैक्टिशनर्स के रूप में स्थापित की गई। इस नाते मैंने अपने स्टेटमेंट में उन्नीस सौ इक्यावन का नाम लिया। हालांकि भारत में उसके पहले भी ये आ चुकी थी, लेकिन उसके पहले जो आई थी वो एक प्रचलन की दशा में नहीं थी। इस नाते मैंने एक विधिवत स्थापना इसकी उन्नीस सौ इक्यावन बोला। हमारे कुछ साथियों ने कहा कि ये उन्नीस सौ ग्यारह में आ गई और उसके पहले बंगाल में आई, बनर्जी जी थे और डॉक्टर एक श्रीवास्तव जी थे, कई लोगों के नाम हमारे साथियों ने हमसे कहा। तो मैं आपको ये बता दूं कि मैंने अपने स्टेटमेंट में इस बात को क्लियर किया कि भारत में पिछले सत्तर वर्षों में ये मान्यता के लिए तड़प रही है। यानी मेरे कहने का तात्पर्य यह है कि हमारे आज़ाद भारत में, उसके पहले हमारे देश में अंग्रेज थे उन्नीस सौ अड़तालीस के पहले तक, सैंतालीस में हमको आ, हमारे भारत के आज़ाद होने के बाद जब हमारा संविधान लागू हुआ उन्नीस सौ इक्यावन में, तो हम ये मानते हैं कि हम अपने संविधान के लागू होने के बाद Electrohomeopathy को आज तक मान्यता नहीं दिला पाए।
तो मेरे मेरे कहने का उद्देश्य ये नहीं था कि इलेक्ट्रोहोम्योपैथी की मैंने सन को गलत बोल दिया या वर्ष को कम आंक दिया। मेरा कहने का तात्पर्य सिर्फ इतना था कि भारत के आज़ाद भारत में अभी तक हम इलेक्ट्रोहोम्योपैथी को सही दिशा में नहीं ला पाए हैं और हमको उसको लाने का प्रयास करना चाहिए। हमारे सभी साथी उसमें प्रयासरत हैं। दूसरी बात पर हमारे कई साथियों को आपत्ति थी कि आपने सार्वजनिक पटल पर यह कह दिया कि 20% लोग ही इसमें प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो मेरे कहने का वहाँ भी उद्देश्य आपको पीड़ा पहुँचाने का नहीं था। मेरे कहने का मतलब यह था कि हम इलेक्ट्रोहोम्योपैथ होते हुए भी अभी तक हम अपने आप को प्रैक्टिस में रमा नहीं पाए हैं। वो कारण कुछ भी रहा हो, चाहे हमारी औषधियाँ उपलब्ध नहीं रही हों या हमको सही दिशा नहीं दी गई हो या हमको सही बातें बताई नहीं गई हों, लेकिन पिछले पाँच छः सालों में जो प्रैक्टिशनर्स उभर के सामने आए हैं, जो संख्या आज हमारी एक बैग इस 21वीं सदी में बढ़ी है, वो शायद 19वीं सदी में नहीं बढ़ी थी। अगर हम ये मान भी लें कि 19वीं सदी के आरंभ में, 19वीं सदी के आरंभ में ही चिकित्सा पद्धति भारत में प्रवेश कर गई थी, तो उस समय इतने विद्वान होते हुए भी अगर लोग प्रैक्टिशनर्स नहीं बना पाए, अपने स्टूडेंट्स नहीं बना पाए, तो ये सब कुछ काम 20वीं और 21वीं सदी में हुआ। तो 21वीं सदी में जब हम जी रहे हैं तो हम प्रगति और उसके प्रचार प्रसार की बात आज के वर्तमान युग की ही करेंगे, ना कि हम 100 साल पीछे जाएंगे। हमने स्पष्ट किया कि अठारह सौ पैंसठ में चिकित्सा पद्धति आरंभ हुई और इसके बाद हमने भारत में इसको विधिवत उन्नीस सौ इक्यावन से आगे बढ़ाना शुरू किया। उसके पहले इक्का दुक्का या दो चार दस प्रैक्टिशनर जो थे वो आम लोगों की पहचान में नहीं थे, लेकिन जब से इसका विधिवत प्रैक्टिस में आई और एन एल सिन्हा जी ने इसको आगे बढ़ाया, फिर उनके अनेक शिष्य आगे बढ़े, फिर उन्हीं की एक कड़ी आगे बढ़ी, तो मैं समझता हूं कि मैंने अपने स्टेटमेंट में कुछ इतना ज़्यादा गलत नहीं कहा जिससे लोगों को बहुत पीड़ा हुई कि आपने इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के इतिहास को कम आंक दिया। इलेक्ट्रोहोम्योपैथी का इतिहास तो अपने आप में एक महान है जो डेढ़ सौ वर्षों से चला आ रहा है, उसको कम आंकना या ज़्यादा आंकने की बात नहीं है। बात यह है कि हमने कितने प्रैक्टिशनर्स बनाए, इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के सत्तर साल के मुहिम में हमारे इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के प्रैक्टिशनर्स कितने बने। संख्या तो हमने बहुत बढ़ाई, हमने इसीलिए कहा कि हम लगभग पाँच लाख हैं और उसमें से बीस प्रतिशत यानी लगभग जो हमारे आसपास के जो चिकित्सक मिलते हैं वो कहीं ना कहीं किसी दूसरी चिकित्सा पद्धतियों में दिखाई पड़ते हैं। शरण उनको लेनी पड़ती है क्योंकि उनका आत्मबल नहीं है, उनका आत्मविश्वास नहीं है, उनको या तो अपनी मेडिसिन के बारे में जानकारी सही नहीं हो पा रही है या वो प्रैक्टिस में सही अपने आप को आंक नहीं पा रहे थे। यही तो मुहिम है जिसको हमें आगे बढ़ाना है। हम मान्यता ले करके भी अगर प्रैक्टिशनर नहीं बढ़ा पाए और हम प्रैक्टिस नहीं कर पा रहे हैं तो मान्यता लेकर के हम करेंगे क्या? हम क्या कर पाएंगे इस समाज के लिए? हम किस बात की अपेक्षा करते हैं? कम से कम मुझे इस बात का आभास है कि आयुर्वेद, यूनानी, होम्योपैथ में जब मान्यता मिली थी तो उनके बहुत अच्छे प्रैक्टिशनर थे और अपनी ही चिकित्सा पद्धति में वो प्रैक्टिस करने में उनका मन लगता था। हमारे यहाँ दुर्भाग्य है और दुर्भाग्य को अगर मेरे मुँह से निकल जाता है तो आपको बुरा भी लगता है। इस नाते मैं आप सबसे एक बार पुनः इस बात के लिए खेद व्यक्त करता हूँ कि यदि मेरे उस interview से Electrohomeopathy के भले के प्रगति में अगर कोई बाधा आपको नजर आती है तो मैं अपने शब्द वापस लेता हूँ। मैं इलेक्-, सच के लिए जाना जाता हूँ और सच कहने में हाँ ये ज़रूर है कि चूँकि समय बहुत लिमिट था और सवाल भी बहुत सीमित दायरे में मुझसे किए जा रहे थे और मैं लगभग आ, करीब पंद्रह सोलह सौ किलोमीटर दूर बैठ करके ये interview दे रहा था, तो स्वाभाविक है कि अगला आदमी क्या सवाल करेगा और मैं क्या जवाब दूँगा। लेकिन फिर भी मैंने अपने आप को बहुत संयमित ढंग से Electrohomeopathy के बारे में जो कुछ मैं बता सकता था वो मैंने लोगों को बताया। अब आगे हमारे अन्य साथी जो इस interview में आगे आएँगे या जिनका interview लिया जाएगा या हो सकता है मेरा ही फिर दोबारा लिया जाए या अन्य चैनल इस पर सक्रिय हो, तो कोशिश मैं करूँगा कि आपकी मंशा के अनुरूप पहले से प्रिपेयर होकर के कोई जवाब बनाया जाए। चूँकि अनिल श्रीवास्तव की अभी हमारे चूँकि चर्चा के दौरान आ गया, एक फेसबुक पर आते हैं Bharadwaj, B A R T D W A J, Bharadwaj electrohomeopath. जब से मैंने इस क्लास को लेना आरंभ किया है 17 अप्रैल से, तब तक, तब से उनकी फेसबुक पर अनावश्यक टिप्पणियाँ आ रही हैं। आज उन्होंने एक ग्रुप में मेरी फ़ोटो डाली जब मैं एक किताब लिखने की वीडियो मैंने वायरल किया था कि मैं इस गर्मी के मौसम में किताब लिख रहा हूँ और मैं बगल में अपने रफ के पेपर को पढ़ रहा था ऐसे घूम घूम करके, तो उन्होंने उस वीडियो को आज जारी किया और लिखा कि ये अनिल श्रीवास्तव हैं जो एक लाइन स्वयं अपने मन से नहीं लिखते हैं, ये दूसरे से देख करके नकल करके लिखते हैं और किताब बेच रहे हैं पंद्रह सौ रुपये में। मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि लोग मेरे पंद्रह सौ रुपये की बात क्यों करते हैं। हमारी, मेरा एक पेन है और पेन को मैंने असेंबल किया। असेंबल करने के बाद उसका मेहनताना, उसकी, उसमें, उसमें हमारा मेंटल टॉर्चर कितना मैं हुआ, कितना मैंने अपना समय दिया, अपने परिवार से अलग रहा या मैंने कितनी मेहनत किया, उसके बाद उस वस्तु का दाम तय करता है मैन्युफैक्चरर। अगर मैंने अपनी पुस्तक का दाम पंद्रह सौ रुपया किया है तो जब आपके हाथ में अभी वो पुस्तक नहीं गई है, पुस्तक जाने के बाद अगर ये कमेंट करें कि अरे आपने कौन सी किताब दे दिया और पंद्रह सौ रुपये में ठग लिया, पुस्तक आपके पास गई नहीं, पुस्तक आपने देखी नहीं और इसके पहले आप कमेंट पैसे पे कर रहे हैं, तो मैंने तो किसी को कंपेल किया नहीं है, किसी से फोर्सली तो मैंने कहा नहीं कि आप मेरी किताब खरीद लें। जितने लोगों ने एडवांस बुकिंग किया है मैं उनको किताब देने के लिए बाध्य हूँ, मैं उनके घरों में उसका पार्सल करूँगा और जो किताबें मेरे पास शेष रह जाएँगी, जो लोग कमेंट्स कर रहे हैं वो उन किताबों को न लें। अनिल श्रीवास्तव ने किसी से देख करके लिखा है या किताबों की नकल की है या अपने मन से लिखा है, ये तो किताब खोलने के बाद आप देखेंगे ना।
चलिए कुछ देर के लिए मैं मान लेता हूँ कि मैंने तमाम किताबों की नकल उतार दिया और मैंने भी आप लोगों को मूर्ख बनाया। तो क्या जो ये सामने मैं आपसे फेस टू फेस बात करता हूँ, या मैंने सुबह जो interview दिया, क्या मैंने वो किसी किताब को पढ़ के दिया था? या जो मैं रोज़ मेरा लेक्चर चल रहा है, क्या ये किसी किताब को देख करके मैं आपसे बातचीत करता हूँ? मैं समझ नहीं पाता हूँ कि ऐसे कर्महीन, बुद्धिहीन लोग इलेक्ट्रोहोम्योपैथी में अपने आप को कहते हैं कि वो बहुत अच्छे प्रैक्टिशनर्स हैं, बहुत अच्छे इलेक्ट्रोहोम्योपैथ हैं, लेकिन जब बातें लिखते हैं, फेसबुक पर टिप्पणी लिखते हैं तो कलेजा फट जाता है। एक सज्जन ने सुबह लिखा कि आपने जो दवा बनाने की बात interview में की, क्या उसी तरीके की मैटी फार्मास्यूटिकल कंपनी दवा बनाती है? मैंने उनको दो लाइन का जवाब दिया कि दवा कैसे बनती है वो आप उस कंपनी से पूछिए। मैं एक चिकित्सक हूँ, मुझे उस कंपनी की दवा अच्छी लगती तो मैं वहाँ से मंगाता हूँ, मुझे विक्रमगंज बिहार की दवा अच्छी लगती मैं वहाँ से मंगाता हूँ, हिसार भरद्वाज हिसार से दवा अच्छी मुझे लगती मैं वहाँ से मंगाता हूँ। जब मुझे उसकी क्वालिटी खराब लगने लगेगी तो मैं कोई चौथी कंपनी से मंगाने लगूंगा। लेकिन दवा वो कैसे बनाते हैं ये चेक करने का राइट मेरा नहीं है। वो कहते हैं कि आपको ये जानना चाहिए कि वो दवा कैसे बनाते हैं। क्या मैं मैं उन सज्जन से क्या ये पूछ सकता हूँ कि एलोपैथ, आयुर्वेद, यूनानी और होम्योपैथ का डॉक्टर क्या कम, दवा बनाने वाली कंपनी में जाता है और देखता है कि वो दवा कैसे बन रही है? वो तो सिर्फ दवा जो दुकान से खरीद करके या अपनी डिस्पेंसरी से लिख देता है, पेशेंट को कहता है इसको लीजिए। मेड इन जर्मनी लिखी हुई शीशी जो होम्योपैथ के डॉक्टर्स लिखते हैं, क्या वो जर्मनी जाकर के उस कंपनी का सुपरविजन करते हैं क्या? अजीब अजीब सवाल हमारे इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के साथी करते हैं और मैं नहीं समझ पाता हूं कि वो कितने विद्वान हैं और अपनी विद्वता में क्या साबित करना चाहते हैं। आज सुबह से लगातार एक ग्रुप पर मैं परेशान रहा कि मैंने कहाँ से interview दे दिया और कहाँ से लोगों में एक उलझन आ गई। हो सकता है कि वो उनको ये भी लग रहा हो कि मैं कहाँ से आगे बढ़ गया, तो मैं खुद नहीं समझ पाया कि मेरा interview करने के लिए उस न्यूज़ चैनल ने मेरा ही चयन क्यों किया। मुझे उन्होंने सूचित किया, मैं उसके लिए तैयार हो गया। हो सकता था आप में से किसी और को सूचित करते, आप भी तैयार हो जाते। तो इस तरीके की बातों को करने का क्या इलेक्ट्रोहोम्योपैथी में ये सब जितने साथी हमारे पास कमेंट करते हैं या भेजते हैं वो चाहते क्या हैं? किताब मेरी लिखी जा चुकी है, किताब प्रेस में छप रही है, किताब लगभग 6 से 10 जनवरी के बीच मेरे हाथ में आ जाएगी। 11 जनवरी को मैं उसका विमोचन यानी लॉन्चिंग करवा भी दूंगा। 15 जनवरी से मैं उसको पैकिंग भी करना शुरू कर दूंगा। 30 जनवरी या 15 फरवरी के अंदर वो आपके घरों तक पहुंच जाएगी जिन लोगों की बुकिंग है। अब जिनको नहीं लेना है वो इसलिए छटपटा रहे हैं कि अनिल श्रीवास्तव किताब लिखने के पहले कैसे बिक गई। तो भाई ये तो अपना अपना कर्म है, अपना अपना फल है, इसमें उनको पीड़ा क्यों हो रही है? वो लोग नौ सौ निन्यानवे रुपये का ऑनलाइन क्लास चला रहे हैं, आठ आठ सौ रुपये की किताब उनकी एक साल पहले छप करके आ गई थी, वो आज तक लोगों के घरों में नहीं पहुंची। लोग प्रतीक्षा कर रहे हैं किताबें कहाँ रह गई। और अगर Anil Srivastava free of cost आपको क्लास दे रहे हैं, आपसे बातचीत कर रहे हैं, आप देश के लिए इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के लिए interview दे रहे हैं, तो आपको लग रहा है कि अनिल श्रीवास्तव का नाम इतना आगे क्यों जा रहा है? तो भाई अब इसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ? ये तो आप सबकी अपनी अपनी क्षमता और अपनी अपनी पहुँच। हमारे जितने साथी इस समय ऑनलाइन चल रहे हैं, मैं देख रहा हूँ कि 50 से ऊपर साथी हमारे इस समय ऑनलाइन हैं और सभी लोग, देखिए पाकिस्तान से, स्वीडन से, कनाडा से मैं देख रहा हूँ कि लोग मेरे साथ इस समय लाइन पर लगे हुए हैं। तो आप सबका स्नेह तो है। सुबह से कम से कम 400 से अधिक फ़ोन मेरे पास आ चुके हैं विभिन्न प्रांतों से और दो फ़ोन फॉरेन से भी आए हैं। एक आया था सुबह कनाडा से और दूसरा आया था पाकिस्तान से और बांग्लादेश से भी एक फ़ोन आया था जो इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के बारे में जानने के इच्छुक थे। और भी आपको बता दूँ, हमारे एक जो साथी ये कहते हैं कि आप इलेक्ट्रोहोम्योपैथी को कम आंक रहे हैं। राजस्थान से एक सज्जन का फ़ोन आया, उन्होंने कहा सर आपके interview को मैंने सुना और मुझे इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के बारे में आज पता चला। तो मैंने कहा बड़े ताज्जुब की बात है कि राजस्थान सरकार ने इस चिकित्सा पद्धति को मान्यता दे दिया, पूरे जोर शोर से राजस्थान में इसके झंडे लगाए जा रहे हैं और आप राजस्थान के होकर के आप जो है इसको नहीं जान पाए। तो उन्हों उनको एक रोग था, मैंने कहा कि मैं कल आपको राजस्थान के विभिन्न चिकित्सकों के नंबर दे दूंगा, आपके आसपास जहां भी लोग हों, सवाई मानसिंह के आसपास वो चाहते हैं कोई चिकित्सक उनको दवा उपलब्ध कराए। माधो, सवाई माधो मानसिंह के आसपास के डॉक्टरों की उन्होंने मांग किया है। तो ऐस अब ये कितने ताज्जुब की बात है कि इलेक्ट्रोहोम्योपैथी जिस राज्य में मान्यता पा चुकी है उस राज्य के लोग इलेक्ट्रोहोम्योपैथी का नाम नहीं जान रहे हैं और उस राज्य के लोग इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के सरताज बने हैं कि मेरे राज्य में इलेक्ट्रोहोम्योपैथी गूंज रही है। हमारा उत्तर प्रदेश जहां पर लोग सबसे अधिक विद्वान इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के माने जाते हैं, जहां से इलेक्ट्रोहोम्योपैथी चल करके पूरे देश में पहुंची है, ये इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के लिए गर्व की बात है कि उत्तर प्रदेश से ही इलेक्ट्रोहोम्योपैथी अन्य प्रदेशों में पहुंची। लेकिन अभी यहां भी वो जागरूकता नहीं आई है जो आनी चाहिए। तो मैं इसीलिए मैंने आज आपसे खास मुलाकात लिखा था कि मैं आपसे खास मुलाकात करना चाहता हूं। आज मैं यद्यप कोई विषय लेना चाहता था, लेकिन आज चूंकि मानसिक रूप से मैं दिन भर काफ़ी व्यस्त रहा और एक बार मुझे प्रेस भी जाना पड़ा, कुछ आप लोगों के जो पुस्तक में कुछ डिजाइनिंग छूट गई थी उसको भी मुझे चेक करना था, तो इस नाते मैं देर से घर पहुंचा, लेकिन फिर भी मैंने आपको समय दिया था कि मैं आपसे बातचीत करूंगा, तो मैं आपके बीच आया। मैं कल आपसे कुछ महिला और पुरुष के विशेष रोगों पर चर्चा करूंगा, क्योंकि आप सब ने डिमांड किया है, कई दिनों से कई लोगों के पर्सनल फ़ोन भी आ रहे हैं और हमारी कई महिला चिकित्सक साथी भी इस समय बहुत ही ज़्यादा एडवांस ग्रुप में आ चुकी हैं और उनकी भी तमाम समस्याएं थी, उनके पास तमाम लेडीज़ पेशेंट्स आती हैं। तो कल मैं कोशिश करूंगा कि महिला रोगों पर आपसे चर्चा करूं। आज सिर्फ इतना ही कि आज के interview को आप इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के प्रगति की दृष्टि से देखते हैं या इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के विराम की दृष्टि से देखते हैं, यानी मेरे interview को आप किस लहजे में लेते हैं ये आपको विचार करना है। और जो साथी दिन भर आलोचनाएँ किए हैं या उन्होंने लिखा है, मैं उन पर कतई नाराज़ नहीं हूँ। मैं उनकी किसी आलोचनाओं की चिंता नहीं करता। हमारे तमाम साथियों ने उनको जवाब भी दिया है और मैं स्वयं भी अपने आप को बिल्कुल फ्री रखना चाहता हूँ। मैं जो काम कर रहा हूँ वो मैं निरंतर करता रहूँगा, निःशुल्क करता रहूँगा। उसमें अगर किसी को दिक्कत आ रही है तो उसके लिए मैं कोई जवाबदेही अपनी नहीं समझता हूँ। सिर्फ आज इतना ही। हमारे कुछ साथी लिख रहे हैं, राय, राय साहब राशिद अंसारी लिख रहे हैं, सर जी घबराएं नहीं, आपकी प्रतिष्ठा बढ़ने से लोग घबरा रहे हैं। देखिए अंसारी जी, प्रतिष्ठा इलेक्ट्रोहोम्योपैथी की बढ़े। अनिल श्रीवास्तव आज हैं, कल इस दुनिया में नहीं रहेंगे। एन एल सिन्हा जी इस दुनिया में आज नहीं है, लेकिन उन्होंने इलेक्ट्रोहोम्योपैथी को एक स्तंभ दिया। डॉक्टर वी कुमार जी भी सत्तर वर्ष के हो चुके हैं, आज हैं, कल इस दुनिया में नहीं रहेंगे। रमाशंकर जी हमारे बीच से जा चुके हैं, लेकिन इलेक्ट्रोहोम्योपैथी में रमाशंकर जी ने जो बातें बताई वो आज एक, पहले जब रमाशंकर जी जिंदा थे तो लोग नहीं मानते थे। आज मैं देख रहा हूं कि जो लोग एंजाइम्स थ्योरी को बिल्कुल लाइक नहीं करते तो वो आज वही बताते हैं, वही कहते हैं कि अभी ऑर्गन वाइज मेडिसिन है। इसके पहले जब तक अनिल श्रीवास्तव या डॉक्टर रमाशंकर जी नहीं बोले थे तब तक वो इसको ऑर्गन वाइज मेडिसिन नहीं कहते थे। वो कहते थे हम तो इन, ये हमारी रोग वाइज है, टेम्परामेंट है, पॉजिटिव है, निगेटिव है। लेकिन जब से ऑर्गन वाइज अनिल श्रीवास्तव ने कहना शुरू किया तो आज तमाम डॉक्टर्स अपने interview में, अपने आर्टिकल में लिखते हैं कि ऑर्गन वाइज मेडिसिन है। तो बिल्कुल यही बात है कि लोग आएंगे चले जाएंगे, समय आएगा चला जाएगा, लेकिन इलेक्ट्रोहोम्योपैथी अगर हम लोगों के समय में एक अच्छा सम्मान, एक अच्छा मान स्थापित करती है तो ये आने वाले समय के लिए, आने वाले चिकित्सकों के लिए एक बहुत बड़ी एक उपलब्धि होगी। हम लोग इस कामना के साथ जीते हैं। हम लोगों की जो टीम है, हम लोगों की टीम का मतलब, टीम का मतलब यह है कि जो जितना विरोध लोग जिनका करते हैं वही एक अच्छी टीम बन जाती है। हमारे साथ जितने लोग जुड़े हुए हैं ये सब हमारे एक अच्छे इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के रूप में उभर के सामने आए हैं और इनसे आगे आने वाले इलेक्ट्रोहोम्योपैथ कुछ सीखेंगे। इलेक्ट्रोहोम्योपैथी की प्रगति हो, हम लोग अपने अप और अपजस को न स्वीकार करें, इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के लिए काम करें। मैं बार-बार इसी कामना को करता हूं। डॉक्टर वेद प्रकाश पटेल जी लिख रहे हैं, नियम लंबर पेन का इसी फार्मूला बताने का कष्ट करें। लंबर पेन और नी, यानी आपने घुटने के दर्द और लंबर पेन, कमर के हड्डियों के दर्द की बात की है, तो मैं आपसे अपेक्षा करता हूं कि आप हमारा, जब मैंने बोन का चैप्टर बताया था कि हड्डियों में दर्द कैसे होता है, क्यों होता है, तो वहां मैंने इसकी चर्चा की थी। लेकिन आपने चूंकि कहा है 1970 में इंडिया से पाकिस्तान में इंटर हुआ। देखिए हमारे मोहम्मद अघानी जी लिख रहे हैं कि 1970 में पाकिस्तान में इलेक्ट्रोहोम्योपैथी पहुँची। तो ये प्रगति की बात है। अब 1970 से अगर पाकिस्तान 2020 तक 30 20 50 साल में अगर इतनी प्रगति कर गया है कि वहाँ पे भी डॉक्टर हो गए, तो यही तो प्रगति है इलेक्ट्रोहोम्योपैथी की। डॉक्टर अनिमेश चक्रवर्ती जी लिख रहे हैं, सम्मान दिलाने में आप स्वर्ण स्तंभ के रूप में हमारे साथ हैं। देखिए अनिमेश जी, मैं किसी स्वर्ण स्तंभ की कामना नहीं करता, मैं इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के प्रगति की कामना करता हूँ। लोगों को इलेक्ट्रोहोम्योपैथी अच्छी लग रही है, मेरी बातें अच्छी लग रही हैं, तभी मैं इतने दिन से टिका हूँ। अगर आप सब हमारे साथ नहीं होते तो मैं कब का मैदान छोड़ के भाग गया होता। और <clears throat> कुछ अच्छे आर्टिकल्स आपके पढ़ रहा हूँ। आलोचना करने वाले करें, हम सब आपके साथ हैं, ये लिख रहे हैं डॉक्टर नरेंद्र पटेल जी। और एक सज्जन लिख रहे हैं, interview का वीडियो भेजें। interview का वीडियो तो इस समय पूरे यूट्यूब पर भी आ गया है और उस चैनल ने इसको यूट्यूब पर लोड भी कर दिया है। और आपको जान के ताज्जुब होगा कि जब मैंने इसको सुबह चेक किया है तो एक लाख बहत्तर हज़ार लोगों ने पिछले नौ घंटे में इस वीडियो को देख लिया है। और कमेंट्स सबकी अच्छी हैं, केवल तीन चार फ़ोन कॉल्स जो मेरे पास आए उन पर चर्चा हुई और एक दो लोगों ने आपके फेसबुक पर मेरी आलोचना की, लेकिन बाकी जितने साथियों ने इसको सुना है सभी ने सराहा है। ये इलेक्ट्रोहोम्योपैथी के प्रगति के लिए है। डॉक्टर मोहम्मद अग्नि जी ने, सर पाकिस्तान में भी, पूरी बात मैं इनकी नहीं पढ़ पाया, फिर से पढ़ लूँ बैक करके। पाकिस्तान में भी इलेक्ट्रोहोम्योपैथी की आलोचना करने वाले बहुत से लोग हैं। इलेक्ट्रोहोम्योपैथी इंडिया से पाकिस्तान में आई। आप सबके लोगों के नाम पढ़ने में समय ज़्यादा लगेगा और आपके नाम जल्दी जल्दी इस पर चले भी जा रहे हैं, चूँकि आज मैंने दूसरे सेट का सहारा लिया है। उस सेट में दिन भर इतना लोड हो गया कि मेरा नेट पैक ख़त्म हो गया था, तो मुझे दूसरे सेट का सहारा लेना पड़ा। तो चलिए, आप सबने इतनी देर मुझे सुनने का अपना समय दिया। कल मैं आपसे महिला रोग पर चर्चा करूंगा और लंबर पेन पर अगर मैं कोशिश करूंगा कि हम लंबर पेन पे भी आपसे बात कर लें। सर आप रास्ते पर चलते रहो, हम सब आपके साथ हैं, लिख रहे हैं डॉक्टर मीना डॉक्टर मनमीत सिंह नागपाल जी। नागपाल जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। हमारे एक साथी लिख रहे हैं कि हम आलोचना करने वालों को देखते हैं और सोचते हैं कि इनके पास और कोई काम नहीं है। जी जी, सबके अपने अपने विचार हैं, अपनी अपनी स्वच्छंदता है और सोशल मीडिया पे कोई कुछ भी लिख दे इस पे किसी को मनाही नहीं है। सिर्फ हम ये ज़रूर चाहते हैं कि Electrohomeopathy के प्रगति में लोग एक साथ रहें। कम से कम लोगों को आज ये गर्व नहीं हुआ कि एक interview, एक न्यूज़ चैनल ने Electrohomeopathy के बारे में interview लिया और वो भी बिना, बिना आ, किसी कास्ट के, और मैं 1600 किलोमीटर दूर बैठ करके मैंने उनका interview दिया और अचानक मेरा interview लिया गया, तो फिर इस पर भी तो लोगों को गर्व होना चाहिए। लेकिन गर्व इस पर नहीं है, गर्व इस पर है कि अनिल श्रीवास्तव ने बोला क्या, उसमें से कमियां पकड़ लीजिए, कोई एक आध शब्द पकड़ लीजिए। मैंने अगर ये कह दिया कि Electrohomeopathy के 20% प्रैक्टिशनर्स इस देश में कार्य कर रहे हैं तो इसमें बुराई क्या है? आ, पूरा देश जान रहा है, सरकार भी जान रही है, एलआईयू के लोग भी जान रहे हैं। इससे हम कौन सा गलत संदेश दे रहे हैं? हम तो सही बता रहे हैं कि 20% लोग ही प्रैक्टिस कर रहे हैं, 80% लोग अभी भटके हुए हैं, डिग्री उनके पास इलेक्ट्रो की है, काम कुछ और कर रहे हैं, उनको ही तो वापस लाने का ये मुहिम मैंने चलाया है जो मैं चला रहा हूँ। तो इसमें बुरा क्या है? इसमें, इसमें बुरा लगने की बात ही नहीं है। चलिए, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, आप सबने अपना समय दिया। कल आपसे इसी समय रात 9 बजे हम आपसे फिर मिलेंगे। तब तक के लिए अपने प्यारे दोस्त डॉक्टर श्रीवास्तव को बस्ती से इजाजत दीजिए। नमस्कार, शुभरात्रि।